मस्कार साथियों आपका हमारे चैनल में हर्दीव स्वागत है आज हम आपको स्वाती नच्छत्र के जातकों के बारे बताएंगे कि जिन लोगों का जन्म स्वाती नच्छत्र में होता है उनका सुभाव कैसा होता है उनमें क्या-क्या गुण होते हैं और क्या-क्या और पर देखने को मिलती रहे हाँ आप में ऐसी भावना है ऐसी इच्छा है कि हमारी वीडियो का लाप लोगों को भी हो तो प्लीज हमें शेयर करना न भूलें आईए बात करते हैं स्वाती नच्छत्र में जिनका जन्म हुआ है उन लोगों की साथियों जिन लोगों का जन्म वह जो है सबसे बड़ी चीज यह है बहुत होश्यार होते हैं समस्दार होते हैं सीतल सुबहों के होते हैं और सबके मित्र होते हैं सत्रों की संख्या स्वाती नच्छत्र में जन्म लेने वालों की कम हुआ करती है साथ ही साथ जो है व्यापार में ये बहुत निपूर होते हैं व्यापार करके जीवनियापन करते हो व्यापार से बहुत लाब कमाते हैं इनका नाम समाज में येश प्रसिद्ध होता है समाज में हमेशा ऐसे कारियों में लगे रहते हैं जिससे जो है इन्हें पर सिर्धीप रात हो सिख्षा कभी-कभी इन लोगों की अधुरी रह जाती है कारण आर्थिक भी हो सकता है या कुछ और आर्थिक दर्ष्षित से तो संपन होते हैं लेकिन जो है सिख्षा अधुरी रहने के कारण बीच में बीमारी की वज़े से या किसी अन्य कारणों से सिख्षा अधुरी छोड़नी पर जाती है जीवन जो है जाती समाज कुटुम्ब में पूर सम्मान के साथ बीचता है इनका इनको समाज से बहुत अधर मिलता है सम्मान मिलता है जीवन में यह इंजिनियर ओवर्शियर होकर भी इमानदाली से जीवन का निर्वाहन करते हैं परोपकारी बहुत होते हैं इसमें कोई संदे नहीं परोपकार के साथ साथ इनमें दया की भावना होती है और दानी सोभाव भी इनका होता है सादू संथों की सेवा करना इश्वर पर विश्वास करना इनका विशेस लक्षा है विशेस सोभाव है साथी साथ इनका भाग गुदय जो है वो तीस से चछतिस वर्स की अवर्स्था में होता है कुरूर ग्रह की जब दसा आती है तो कुरूर ग्रह की दसा में सनी के तुशूर के अंतर में इन्हें सत्र पिड़ा, चोरी, हागजनी और रोग प्रतारित करते हैं तो साथियों एक बार फिर कहेंगे यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज करने ताकि ऐसी ही तमाम जानकारी आपको समय समय पर देखने को मिलती रहें हाँ आप में ऐसी भावना है, ऐसी इच्छा है कि हमारी वीडियो बल आप लोगों को भी हो तो प्लीज हमें शेयर करना न भूले, लाइक करना न भूले इश्वर आपको हमेशा सुखी रखे, हमेशा जुह है आप अपने कारियों में सफल हूँ, सफलता आपके कदम चुमे, धन्यवादू